तो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक रहेगा old English literature. तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ। ब्रिटिश इसलीज कॉन्टिनेंटल यूरोप के बाहर रहते थे। अटलांटिक ओशन के नॉर्थ पार्ट में वो लोग रह रहे थे। वहाँ के जो पुराने रहने वाले थे उसमें स्कॉट्स, पिक्स और सेल्स शामिल थे। बाद में वहाँ पर रोमन्स का राज चला था। ये कहा जाता है कि फर्स्ट से लेकर फिफ्थ सेंचुरी तक रोमन्स वहाँ पर रूल ओवर करते रहे। उनके जाने के बाद वहाँ पर जर्मनिक ट्राइब्स आ गए थे और वो ब्रिटेन के अंदर सेटल हो गए, क्योंकि उस वक्त इंग्लैंड का कोई नामो निशान नहीं था, जिसकी वजह से वो सारा के सारा ब्रिटिश का एरिया ही था। ये जो जर्मनिक ट्राइब है ये सी के ज़रिए से वहाँ आए थे और वहीं पर सेटल हो गए। असल में ये मदद करने आए थे सेल्स के, जिनके ऊपर पिक्स और स्कॉट्स के हमले हो रहे थे, लेकिन वहाँ आने के बाद इन्होंने पिक्स और स्कॉट के हमलों का जवाब तो दिया, लेकिन सेल्स को भी वहाँ से शिफ्ट कर दिया। इन लोगों की अपनी कोई ज़बान नहीं थी, ना इनका कोई अपना रिलीजन था। ये सारे के सारे जंगली लोग थे। सर अगस्टीनी जो कि रोमन मिशनरी थे, वो यहाँ पर आए ब्रिटेन के अंदर सिक्स सेंचुरी के अंदर। उन्होंने यहाँ के लोकल लोगों को क्रिश्चियनिटी की प्रीचिंग करनी स्टार्ट की, क्योंकि उस वक्त के जो लोग थे वो काफ़ी ज़्यादा इलिटरेट थे, ना उनके पास रिलीजन था, ना उनके पास लैंग्वेज थी। तो ये कहा जाता है कि वो जो ज़बान बोलते थे उसको एंग्लो सैक्सन लैंग्वेज कहा जाता था। तो जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो फिफ्थ सेंचुरी के अंदर वहाँ पर आई थी और उसके बाद जो सिक्स सेंचुरी है उसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता कर कर लोगों के में जो क्रिश्चियनिटी है उसकी प्रीचिंग स्टार्ट हो गई थी। जो लिटरेचर उस वक्त प्रोड्यूस किया जाता था ना ओल्ड इंग्लिश का, वो बेसिकली ओरल फॉर्म के अंदर होता था। जाहिर है लोग पढ़े लिखे नहीं थे तो लोगों को रिटन फॉर्म के अंदर तो पता ही नहीं होता था कि लिखा कैसे जाता है। इसी वजह से वहाँ पर जो लिटरेचर होता था वो ओरल फॉर्म के अंदर, क्योंकि सबसे पहले आप लैंग्वेजेस की हिस्ट्री देखेंगे तो वो जितनी भी लैंग्वेजेस थी वो सारे के सारे ओरल फॉर्म के अंदर पाई जाती थी, स्पोकन फॉर्म के अंदर पाई जाती थी। लोग बोलकर एक दूसरे से अपने जो मैसेजेस है वो कन्वे करते थे, अपने जो नॉलेज है वो एक दूसरे से शेयर करते थे। तो ये जो old English literature है ये रिलीजियस भी है, ये सेकुलर भी है। अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर डिफरेंट वैरायटीज़ पाई जाती हैं, यानी ये पोइट्री के फॉर्म में भी पाया जाता है, ये प्रोज वर्क के फॉर्म में भी पाया जाता है। जो सेकुलर पोइट्री है ओल्ड इंग्लिश के अंदर, उसके अंदर हमारे पास एपिक पोइम जैसे कि बेवुल्फ है और इसके अलावा shorter heroic poems, battle poems, loves poem वगैरह आते हैं, जिनको कुछ अनोनमस राइटर्स ने लिखा था, जिनके नाम हमें नहीं मिलते। जो रिलीजियस पोइम्स थी उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो बीड, साइन वुल्फ और सैडमन ने लिखी थी। ठीक है, इसके अंदर उन्होंने वर्सिफाइड बिब्लिकल कंटेंट हमें दिया था, यानी जो भी कंटेंट लिया जाता था वो बाइबल से लिया जाता था। और प्रोज वर्क जो कि ओल्ड इंग्लिश के अंदर पाया जाता है उनके बारे में ज़्यादातर ये कहा जाता है कि वो लैटिन से ट्रांसलेट किया जाता था और ये सारा काम किया था किंग अल्फ्रेड ने। और सरमन्स को दो प्राइस अल्फ्रिक और वोस्टान ने लिखा था। जो आज हमें ओल्ड इंग्लिश के अंदर सरमन्स मिलते हैं वो इन्हीं की लिखी गई हैं। क्योंकि जब लोग इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ना जान गए थे तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम इसको रिटन फॉर्म के अंदर भी प्रिजर्व कर लें, ताकि हमारे आने वाली जनरेशन्स को ये पता चल सके कि उनके ग्रैंड पेरेंट्स किस तरीके के थे, वो कहाँ से आए थे, उनका कल्चर, उनकी लैंग्वेज, उनका रिलीजन किस तरीके का था।